आपका?
जयलाल महतो।
आ, सब महतो जी है जी।
हाँ।
कहाँ वोट जाएगा आपका?
अशोक महतो।
अशोक महतो जाती है इसलिए।
नहीं जाते क्या, वो पहली बार बेचारे खड़ा हुआ, देखते हैं उनको भी एक चांस।
तो एक बार देखते हैं।
हाँ।
अच्छा, आप क्या नाम हुआ आपका?
राम अनुज महतो।
महतो जी, क्या लग रहा है यहाँ पे बहुत सारे नेता आए होंगे, कैसा माहौल है, किधर वोट दीजिएगा, विकास कैसा हो रहा है यहाँ?
विकास हम लोग को चाहिए, बस हम लोग को रोड नहीं मिला है, कहते कहते हम सब लोग को थक गए।
हाँ।
हालांकि कुछ और भी बात बोल दिए लेकिन हम नाजायज किए, लेकिन हम खुद कहते हैं कि हमारे गांव में कोई व्यवस्था नहीं है, कोई व्यवस्था नहीं है सर।
कोई व्यवस्था नहीं है। ये गांव उन्नीस सौ सैंतालीस में पूरा भारत आजाद हुआ, लेकिन इस गांव अभी तक आजाद नहीं हुआ।
नहीं, आज़ाद नहीं हुआ, नहीं जी नहीं, नहीं।
नहीं हुआ। तो क्या कहेंगे, इस बार चुनावी माहौल चल रहा है, नेताओं लोग आते हैं तो किस तरह स्वागत करते हैं?
स्वागत तो अब हम लोग को करेंगे तभी ना हम लोग भी करेंगे।
जैसे नहीं होता है, कुछ काम नहीं हुआ, लगातार ललन सिंह यहाँ से सांसद है, क्या कहना चाहेंगे?
हाँ हाँ,
अब विकास वगैरह कुछ नहीं हुआ, वोट तो देते होंगे ना उनको।
हम तो अब क्या कहें, <laughs> देते हैं कहाँ वोट।
अच्छा, इस बार किनको वोट दीजिएगा?
अब जो हम लोग को सेवा करेंगे उनको हम सेवा करेंगे जरूर।
उनको सेवा कीजिएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। क्या नाम हुआ आपका?
जयलाल महतो।
आ, सब महतो जी है जी।
हाँ।
कहाँ वोट जाएगा आपका?
अशोक महतो।
अशोक महतो जाती है इसलिए।
नहीं जाते क्या, वो पहली बार बेचारे खड़ा हुआ, देखते हैं उनको भी एक चांस।
तो एक बार देखते हैं।
हाँ।
अच्छा, आपका गांव में ललन सिंह लगातार सांसद है, इस एरिया में, इस प्रखंड में कैसा विकास किए?
और जो ये विकास वो समझ नहीं रहे कि हम अभी बेंच बारिश होता है तो गाँव जाते हैं, इतना भर पाँच ठौना ठौना का दम।
हाँ, लेकिन यहाँ कोई ऐसा विकास नहीं हुआ।
तब कोई नहीं।
चलिए, हम यहाँ के देखिए हमारे साथ एक व्यक्ति, इनसे इधर आइए। क्या नाम हुआ आपका?
जी, पहले तो आपके चैनल को माध्यम से जितने भी आपके चैनल को देख रहे हैं सभी को शुभकामनाएं हैं कि आपके चैनल और आगे बढ़ता रहे।
हम्म, हाँ, तीन बार से सांसद ललन सिंह रहे हैं, कैसा आपका गांव एरिया प्रखंड विकास हुआ है?
मेरा नाम संजय महतो। जी, अगले चुनाव में उन्नीस में जो थे उसी उनको ही वोट हम लोग किए थे और आज हम लोग उनसे अलग हुए इसीलिए कि हमारे गांव में उनको सत्ता में रहते हुए हमारे गांव में विकास नहीं किए, जबकि दो हज़ार पाँच से ही वो सत्ता में हैं, तो हमारे गांव में विकास नहीं हुआ।
हाँ। हाँ, नहीं हुआ।
और यहाँ से हमारे गांव तक जाइए, एक भी अ, सर, बिहार सरकार के द्वारा चापाकल भी नहीं है जो पानी के लिए त्रस्त रहता है।
हाँ, मतलब इस गर्मी भरी गर्मी में त्राहिमाम हो जाता है पानी के लिए, कोई व्यवस्था नहीं, कोई मुद्दा नहीं।
हाँ जी जी
क्या ऐसा इस बार किनको चुनिएगा आप?
जी, इस बार anita देवी को हम लोग चुनेंगे। anita देवी जो कि निस्वार्थ भाव से समाज सेवा करने के लिए आई है।
हाँ, घुमा घुमा के
वो रेलवे में नौकरी करती थी, मेडिकल विभाग में, वह त्याग करके आई है, इसीलिए उनको इस बार हम लोग अवसर देंगे।
हाँ, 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 हाँ,
और यहाँ का जो हमारे केंद्र सर, सरकार की ये चुनाव चल रही है तो उसमें क्या था मुद्दा रोजगार की, और हमारे सांसद महोदय मुख्य बिंदु पर हम लोग आते हैं।
हाँ। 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 हाँ।
हम लोग वोट करते हैं रोजगार पर, शिक्षा पर, दवाई पर, कमाई पर।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो आज देखिए लखीसराय जिला 2016 में ही घोषित हुआ था इंडस्ट्रियल एरिया, तो आज तक एक भी कारखाना नहीं लगा।
हाँ। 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 जी। हम्म।
और हम लोग अनपढ़ हैं, मजदूर हैं, तो हमारे लिए जो है एक भी कंपनी नहीं लगा तो हम लोग का रोजगार कैसे चलेगा।
जी।
और सांसद महोदय ने ध्यान नहीं दिया।
मुंगेर में बोला जाता है कारखाना वगैरह बहुत है जी।
जी नहीं, एक भी कारखाना नहीं खुला है।
हाँ।
हाँ
अच्छा, क्या लग रहा है आप चिट्ठी लेके बैठे हुए, क्या चीज़ का है?
जी, ये उनका मुद्दा है।
हाँ, क्या, हाँ, क्या मुद्दा आपका, थोड़ा मुद्दा बताइएगा।
अब हम प्रखंड, हाँ जैसे देखिए, ये कहते हैं कि भ्रष्टाचार पे हम लोग लगाम लगाएंगे, और सबसे ज़्यादा भ्रष्टाचार माननीय सांसद महोदय अपने ये बड़हिया प्रखंड में, हाँ ये बड़हिया प्रखंड में समझ लीजिए कि 9 मुखिया है और 11 पंचायत समिति है, सब उनके साथ हैं, लेकिन जनता उनके साथ नहीं है।
हाँ। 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 हम्म। हम्म। अपने कार्यकाल में किए हैं। हाँ। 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 हाँ।
इस बार जनता स्वयं चुनाव लड़ रही है कि हम इस बार anita देवी को चुनाव में जिताएंगे और जिता करके हम संसद में भेजेंगे कि लखीसराय जिला जो है यहाँ रोजगार उपलब्ध कराया जाए, शिक्षा व्यवस्था जो चरमराया हुआ है उसको बढ़ावा दिया जाए।
हम्म, हम्म। उस पर सुधार सुधार किया जाए। ये क्या लिखे हुए थे?
ये हमने इस, इस बहुत बड़ा मुद्दा है इंडस्ट्री एरिया जो घोषित हुआ था।
लखी लखीसराय ये ले, हाँ।
और देखिए हमारे Tejashwi Yadav जो कि 17 महीना सरकार में रहे, 17 महीने में उन्होंने 5 लाख के नौकरी दिए सभी रोज बे-, बेरोजगार युवाओं को।
हाँ। जी। हाँ। हाँ। युवाओं को जी।
जी ले, लेकिन जो ही सरकार परिवर्तन हुआ और शिक्षा भर्ती हुआ, पेपर लीक हुआ और 10-10 लाख रुपया दीजिए तब नौकरी होगा।
हम्म। हाँ। हाँ। पेपर लीक, हाँ। हाँ।
आए? अब देखिए, अब गरीबों की सरकार हमें चाहिए, ये अमीरों की नहीं।
हाँ। हाँ।
हमारे पास कहाँ से 10 लाख रुपया आएगा?
हाँ, इस तरह रोड नहीं है, जमीन नहीं है ना।
हाँ हाँ, हमारे पास खेत जमीन जायदाद नहीं है तो 10 लाख रुपया आएगा ही नहीं तो हमारे पास नौकरी लगेगा।
हाँ।
देखिए, हम अपने गांव की मुद्दा बताते हैं।
हाँ।
हमारे गांव में अभी जो है 6 बीएड लड़का किया हुआ है, हमारे गांव में सभी लड़का पास नहीं हुआ।
हाँ। हाँ। हाँ।
और अन्य गांव में हम देखें, देखें कि वहाँ तुरंत नौकरी हुई उन लोगों को।
हाँ।
क्यों ही भाई, ये तो आप भी समझ सकते हैं। ये समांत विचारधारा के लोगों की उससे लड़ाई है इस बार।
तो लग रहा है इस बार मुंगेर में अगड़ा वर्सेस पिछड़ा की लड़ाई होगी।
जी नहीं, अगड़ा वर्सेस पिछड़ा की लड़ाई नहीं है।
तो हाँ।
आज देखिए, आज ये बड़हिया प्रखंड की बात करेंगे हम, प्रखंड अध्यक्ष के नाते बड़हिया प्रखंड में आज देखिए, अगर अगड़े पिछड़े की बात होती तो आज राम अनु, रामानुज सिंह जो है बड़हिया के आरजेडी कार्यकर्ता, जो सबसे फ्रंट पर आकर के भूमिहार भाई हैं, वो anita देवी के लिए जोरदार प्रचार कर रही है।
हाँ। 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 हाँ।
आज देखिए संजय सिंह है, पिक्कू सिंह, उन्होंने भी जोरदार प्रचार किए हैं और एसपी सिंह, ये इन्होंने भी जोरदार प्रचार करके महारानी स्थान में उनको ले जा करके पूजा पाठ करवा के लाए।
हाँ। हाँ। हाँ।
तो अगड़ी पिछड़ी की लड़ाई नहीं है, ये परिवर्तन की लहर है ये शिक्षा।
शिक्षा की लड़ाई है, स्वास्थ्य की लड़ाई है, सब चीज के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं।
हाँ, और देखिए महंगाई क्या है, पहले अभी जो चर्चा चल रहा है, मोदी जी कह रहे हैं कि ये गहना चाहिए, तो क्या सरकार हम लोगों के पास सोना खरीदने का पैसा है?
हाँ।
पहले सत्ताईस हजार रुपये भरी सोना मिलता था और अभी हमें तो इतना जानकारी है बहत्तर हजार रुपये सोना मिलता है। तो क्या हम लोग सोना खरीद सकते हैं?
हाँ।
तो यही है कि इसी के विरोध में जनता इस बार पूर्णतः परिवर्तन।
और जैसे लगातार ललन सिंह इस बार दूसरे को बनाना चाहते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल
लग रहा है अशोक महतो के नेतृत्व में जब anita kumari anita बनेगी, आप लोग का हर आवाज को उठाएगी, आप लोग का दुख दर्द को सुनेगी।
जी, एकदम पूर्ण विश्वास है कि वो वो जनता को सहायता करेगी, सेवा करेगी। और मैं एक और भी मुद्दा बता देता हूँ, हमारे सांसद महोदय इसी स्थान हमें बुलाया गया, मैं वह भी बात को रखता हूँ।
हाँ। हाँ। हाँ।
उन्होंने कई बार हमें प्रलोभन जदयू के महासचिव बना देते हैं।
हाँ।
सांसद महोदय को हमने बोला कि नहीं, हमें प्रखंड अध्यक्ष रहना ही है, हमें पार्टी के साथ रहना है और इस बार भारी बहुमत से anita देवी को विजय बना करके सांसद में भेजना है, सांसद भवन में।
हाँ। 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 संसद में।
जी।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए ग्रामवासियों था इनका नाम, देखिए तालियों से स्वागत किया जा रहा है इनका बोली को। इस सब क्या नाम हुआ चाचा आपका?
श्याम सुंदर महतो।
कने वोट।